दोस्तों क्या आपको पता है कि ChatGPT के लावा हमारे पास एक अधर और टूल है जिसको हम कहते हैं Google बार्ड Google बार्ड भी सेम वही काम करता है जो ChatGPT काम करता है लेकिन उसमें सिमिलेटी के साथ साथ कुछ डिफरेंट भी है जैसे कि क्या है ChatGPT हमारा कनवर्शनल AI टूल है लेकिन हमारा Google बार्ड AI पावर्शनल इंटरनेट सर्च टूल है यह इसका एक टाइप और प्लैटफॉर्म डिफरेंट है दोनों के बीच में प्लस जो ChatGPT ओपन AI ने लांच किया है और यह लेंग्विज मॉडल है ठीक है उसके बाद जो हमारा Google बार्ड है वह Google लेंड़ा के बेस पर बना हुआ Google बार्ड है ठीक है और डाटा सोर्स क्या है हमारा 570 GV to textual data from the websites and books and other sources of the ChatGPT लेकिन इसी के case में हमारा जो Google बार्ड है वह क्या है website and source on Google search index जो उसके पास Google search पर जो इंडेक्स है उसके बेस पर वह डाटा आपको प्रोवाइड करता है तो उसका में डाटा सोर्स है वह Google search का जो इंडेक्स है जो वेबसेट है वह सोर्स है वह उससे वह डाटा लेके collect करके आपको गूगल बार्ड से प्रोवाइड करता है प्लस जो नौलेज है जो लिमिटेशन है जो कह सकते हो कि चैट जीपिटी के पास है अभी लेकिन उसके प्रीमिय 2021 तक ही लिमिट है उसको फ्री वर्जन में एक्सेस करने के लिए अगर आप कोई डाटा सर्च कर रहे है उसकी लिमिटेशन 2021 तक है अभी गूगल बार्ड की तरफ से ऐसा कुछ भी नहीं पता गया है कि इसकी अभी बार्ड में वह कहीं कहीं लॉंच हुआ जैसे इंडिया म सर्विस अवे लेवल नहीं है लेकिन में भी यूएस अन अधर्स कंट्री है अग्सेस अफ गूगल बार्ड और यूजिस क्या है लिमिटेट पर आवार लेकिन अभी इस पे गूगल बार्ड का कोई भी इन्फोमिशन नहीं है I hope this video is helpful to you to understand the word is different between the chat GPT and the Google part and really these are the two big competitor in the world right now in the AI based tool